सिखाने जा रही हूँ summer coat ki cutting और उसकी सिलाई। गर्मियों का सीज़न आ रहा है और समर कोट की डिमांड बढ़ती जा रही है, तो आप जल्दी से सीख लीजिए summer coat ki silai. Summer coat ki silai के लिए कम से कम हमें दो मीटर कपड़े की आवश्यकता होती है और अगर आप छोटे बच्चों के लिए बना रहे हो तो डेढ़ मीटर कपड़े में भी आप बना सकते हो। तो उसके लिए सबसे पहले हमें लंबाई लेनी होगी। लंबाई है वो हमारे अट्ठाईस इंच है। समर कोट की लेंथ शर्ट से थोड़ी अधिक करते हैं हम, जितना हम शर्ट की लंबाई लेते हैं उससे एक या दो इंच शर्ट समर कोट की लेंथ हम अधिक रखते हैं। सीना है सैंतीस, तो सीना के जो नाप है वो हम ढीला ढीला सीना का नाप लेते हैं, जैसे कि ब्लाउज फिटिंग में पहनते हैं, सूट थोड़ा ढीला पहनते हैं तो सूट से भी थोड़ी ढीला लेंगे हम सीने का नाप। और कमर और सीना हमारा सेम होगा। आस्तीन फुल आस्तीन का नाप होगा और तीरा जो शोल्डर होता है उसका नाप भी हम थोड़ा अधिक लेंगे। जितना हम नॉर्मल शोल्डर का नाप लेते हैं सूट में, सूट की सिलाई में, उससे हम एक इंच अधिक शोल्डर का नाप ले लेंगे। तो सबसे पहले लेंगे हम लंबाई। इसमें हम कपड़े को है वो कपड़े को हम लंबाई में बिछाएंगे। जो हमारा किनार वाला हिस्सा है वो आपस में दोनों पल्ले हैं वो आपस में मिलाएंगे। ऐसे खुली वाली साइड से हम नाप लेंगे। हमारी जितनी भी हमारी लंबाई है उसमें हम दो इंच दबाव लेंगे। लंबाई थी वो हमारी अट्ठाईस इंच थी समर कोट की, तो दो इंच में इसमें दबाव लूँगी तो तीस इंच, तो टोटल लेंथ हमारी तीस इंच हो जाएगी। इसमें आधा इंच हम एक्स्ट्रा निशान लगा लेंगे खुली वाली साइड। ये वाला जो निशान है वो मैंने आधा इंच की दूरी पे लगाया है। अब लेंगे हम शोल्डर का नाप। तो शोल्डर था वो हमारा अठारह इंच था। अठारह इंच का हम आधा हिस्सा लेंगे। तो अठारह इंच का आधा हिस्सा नौ इंच होगा। और जो मैंने आधा आधा इंच का पहले लंबाई में जो मार्क लगाया था इसको छोड़ के लेंगे, यानी यहाँ से लेंगे हम नौ इंच। और जितना हम तीरा लेंगे आर्म होल की भी लंबाई हम उतनी ही लेंगे, नौ इंच। यहाँ से भी ये दूरी नौ इंच आएगी। और जो आधा इंच हमने छोड़ा था उसे हम नाप में शामिल नहीं करेंगे। और यहाँ पे हम लेंगे अब सीना। सीना है वो हमारा सैंतीस इंच है, तो सैंतीस का भी हम एक बटा चौथा हिस्सा लेंगे। ये वाला जो सीना है वो हमारा सैंतीस है और सैंतीस का हम एक बटा चौथा हिस्सा लेंगे। तो सीता सैंतीस का एक बटा चौथा हिस्सा है वो सवा नौ इंच आएगा और उसमें हम दबाव ऐड करेंगे एक इंच, तो सवा नौ से सवा दस इंच।
सवा दस की जगह मैं साढ़े दस ही ले रही हूँ। अगर आपको ऐसे लग रहा है कि आप एक इंच की जगह अधिक मार्जिन लेना चाहते हो तो आप डेढ़ इंच ले लीजिए, बट डेढ़ इंच से ज़्यादा नहीं ले। और कमर पे भी हम उतना ही नाप लेंगे जितना हम सीने में लेंगे। मैंने यहाँ पे सवा दस जो हमारा नाप आ रहा था उसकी जगह साढ़े दस लिया, तो यहाँ पे भी मैंने साढ़े दस ही लिया है। और जहाँ पे हमारी लंबाई समाप्त होती है वहाँ पे हम ए, एक या आधा इंच अधिक ले लेंगे। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ ग्यारह इंच। अब हम तीनों निशानों को आपस में मिला देंगे। यहाँ से हम आधा इंच अधिक एक्स्ट्रा इसकी कटिंग करेंगे और कमर और सीना हम बरोबर लेंगे। यहाँ पे एक इंच की गोलाई दे देंगे। अब लेंगे हम गला। शोल्डर के साइड से गला हम तीन इंच कटिंग करेंगे गले की, और गले की जो लंबाई है वो मैं ले रही हूँ साढ़े चार इंच, और इसको गोलाई में मिला देंगे दोनों निशानों को आपस में। ये वाला जो निशान था तीन इंच वाला और ये साढ़े चार वाला निशान, इनको आपस में हम गोलाई से मिला देंगे। ये वाले आगे की जो हमारा हिस्सा है उसकी कटिंग कर लेंगे हम। आर्म होल की तरफ हम आधा इंच पे निशान लगाएंगे और ये आधा इंच की इस तरफ एक्स्ट्रा हम कटिंग कर देंगे। ऐसे। अब ये जो वाला आगे वाला हिस्सा है इसको रख के हम पीछे वाला हिस्सा कटिंग कर लेंगे। हमारा पीछे वाला हिस्सा है वो भी खुले वाले भाग की तरफ ही हम कटिंग करेंगे इसकी। तो ये आगे वाला हिस्सा है ये इसके ऊपर रख लेंगे हम। आधा इंच हमने जो एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ा था यहाँ पे और तीन इंच की शोल्डर की कटिंग की थी, तो ये भी वाली दूरी है ये हमारी तीन इंच ही आनी चाहिए। तीन इंच आ रही है। पीछे से हम इस गले की कटिंग एक इंच कर देंगे, या फिर आप चाहो तो इसे आधा इंच कटिंग भी कर सकते हो या फिर एक इंच आप कटिंग कर सकते हैं। और जैसे आगे वाले हिस्से की कटिंग की हुई है वैसे ही हम पीछे वाले हिस्से की कटिंग कर लेंगे।
कटिंग करने के बाद में हम आगे वाला हिस्सा है वो उठा लेंगे और फिर आगे वाले हिस्से में ये वाले जो हमारी गोलाई है इसे हम अंदर की साइड लेंगे। इस गोलाई को हम अंदर की साइड लेंगे। मैंने पहले इसलिए नहीं लिया क्योंकि मेरे को पीछे इसको रख के पीछे की हिस्से की कटिंग करनी थी, इसलिए मैंने ये वाली कटिंग पहले नहीं की थी। ये वाली जो अंदर मैंने गोलाई दी है ये आधा इंच की गोलाई दी है ऐसे। अब हम आस्तीन की कटिंग कर लेंगे। आस्तीन की लंबाई है वो हमारी बाईस इंच है। दो इंच में इसमें दबाव ले रही हूँ। जो कपड़ा है वो सिकुड़ने वाला है, इसलिए मैं इसमें दबाव दो इंच ले रही हूँ। मोरी है वो हमारी आठ इंच है। आठ का हम आधा हिस्सा लेंगे और डेढ़ इंच इसमें दबाव ले लेंगे तो साढ़े पाँच इंच हो गया। अब हम लेंगे आस्तीन की गोलाई। तो जो हमारा टोटल सीना था वो साढ़े दस था। तो जब साढ़े दस तभी होगा ना जब उसमें हम दबाव दो इंच ऐड करते हैं। अगर ब्लाउज के अकॉर्डिंग बाजू की कटिंग करें तो बाजू जो हमारा सीना है उसका एक बटा चौथा हिस्सा लेते हैं, लेकिन इसमें मैंने क्या किया है कि दबाव है वो एक इंच ही लिया है। तो इस प्रकार जो हमारा टोटल सीना था वो मेरा साढ़े दस इंच हो गया था। तो अगर हम साढ़े आठ इंच में दो इंच ऐड करते हैं तब हमारा जो टोटल है नाप है वो साढ़े दस आता है। तो यानी चौथा हिस्सा हमारा साढ़े आठ था, इसमें हम आधा इंच ऐड कर देंगे तो जो हमारी तिरछी लाइन है वो नौ इंच की आ जाएगी। यानी ये वाली जो तिरछी लाइन है वो हमारी नौ इंच की आएगी। लास्ट एक इंच पे हम कोई गोलाई नहीं लेंगे और फिर इसकी गोलाई ले लेंगे बाजू की। इसकी कटिंग वैसे ही होगी जैसे हम नॉर्मल ब्लाउज में या सलवार सूट के आस्तीन की कटिंग करते हैं, बिल्कुल वैसे ही इसकी कटिंग करते हैं हम। आस्तीन की कटिंग करने के बाद में हम जो आगे का हिस्सा का हमारा गला है इसकी पट्टी की कटिंग कर लेंगे। ये पट्टी की कटिंग हमें लास्ट में ही करनी है, जो हमारा बचा हुआ कपड़ा होता है उसी में ही करते हैं हम। इसलिए पहले आप समर कोट की आस्तीन की कटिंग कर लीजिए और फिर जो बचा हुआ कपड़ा है उसमें इस पट्टी की कटिंग कर लेंगे हम। ये वाला जो कपड़ा है वो हमारा डबल है, तो जो पट्टी कटिंग करेंगे वो वाला कपड़ा भी हम डबल लेंगे। और जिस प्रकार हमारे गले की गोलाई है इसे भी चौक की सहायता से हम चाक लेंगे और जितनी इसकी लंबाई है उतनी ही हम पट्टी की लंबाई रख लेंगे।
इसको हटा देंगे। दो इंच यहाँ से लेंगे हम इसकी चौड़ाई और यहाँ से फिर ढाई इंच ले लेंगे और यहाँ से भी हम इसकी चौड़ाई दो इंच लेंगे और यहाँ से फिर ऐसे गोलाई में शेप दे देंगे हम इसकी। इस पट्टी की कटिंग ऐसे होगी बिल्कुल। यहाँ से ये वाली चौड़ाई है वो हमें अधिक रखनी है, इसलिए मैंने इस वाली चौड़ाई की जो चौड़ाई है वो अधिक रखी है। सबसे पहले हम आस्तीन की जो मोरी है वो फोल्ड कर लेंगे। आधा इंच मैंने एक साथ एक बार फोल्ड किया, फिर एक बार वो जो फिर आधा इंच लिया है। पीछे वाला हिस्सा है वो हमारा खुली वाली साइड है, तो इसकी हम सिलाई कर लेंगे। तो हम जितना मैंने एक्स्ट्रा लिया था उतना मैं फोल्ड कर रही हूँ। आधा इंच एक्स्ट्रा लिया था तो आधा इंच मैं अंदर की साइड इसे फोल्ड कर रही हूँ और यहाँ पे भी मैं आधा इंच आगे इसे रखूँगी। अगर आपको पता नहीं चले तो आप यहाँ पे आधा आधा इंच का मार्क लगा सकते हैं। इसे हम छः इंच पे मार्क लगाएंगे। इतना हम कट कर देंगे पीछे की साइड। मशीन मशीन को हम उठाते हुए जिस तरफ मैंने आधा इंच का कपड़ा फोल्ड किया था उस तरफ घुमा लेंगे इसे, आधा इंच की दूरी पे चलाएंगे और इसका चलाएंगे। इस प्रकार हमारा जो पीछे की कट है उसकी सिलाई हो चुकी है। इस कट के लिए ही हम पीछे के साइड वाला हिस्सा है वो खुली वाली साइड कटिंग करते हैं। समर कोट में साइड में कटे ना हो के पीछे के साइड कट करते हैं। अब हम आगे वाला हिस्सा है वो तैयार कर लेंगे।
दोनों हिस्सों पे हम पट्टियाँ रख देंगे। पट्टी को हम उल्टा करके रखेंगे। और एक पग की दूरी पे हम इसकी सिलाई कर लाएंगे। यहाँ से मैं एक पग की दूरी पे इसकी सिलाई करूँगी। एक पट्टी हमारे ऊपर की साइड आएगी और एक वाली पट्टी है वो नीचे की साइड रखी जाएगी। इसका मतलब ये है कि जो हमारे गले की पट्टियाँ है वो बिल्कुल सही लगी है। गोलाई में हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे गले में और इसे फोल्ड कर लेंगे। और किनार पे बिल्कुल बिल्कुल किनार पे हम एक सिलाई कर लेंगे। सिलाई करने के बाद में जो पट्टी का खुला वाला हिस्सा है इसे भी हम फोल्ड कर लेंगे। नॉर्मली हम इसे एक बार ही फोल्ड कर लेंगे इसे। गोलाई वाला हिस्सा है इसमें हम आधे इंच के कट लगा लेंगे ताकि ये फोल्ड आसानी से हो जाए। ऐसे ही दूसरे वाले हिस्से में भी हम पट्टी को फोल्ड कर लेंगे।
आस्तीन की सिलाई कर लाएंगे। आस्तीन की सिलाई के लिए हम आधा इंच के यहाँ पे मार्जिन है वो आधा इंच का लेंगे। आस्तीन की सिलाई करने के बाद में अब हम इसकी फिटिंग करेंगे। तो फिटिंग के लिए हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना। लास्ट यहाँ से मैंने दबाव एक इंच से अधिक लिया था, तो एक इंच पे आप निशान लगा दीजिए। एक एक इंच की हम यहाँ पे फिटिंग कर लाएंगे। इस तरफ भी हम एक इंच के निशान लगा लेंगे। मोहरी थी वो हमारी आठ इंच थी, तो आठ का हम आधा हिस्सा लेंगे। चार इंच पे मैं निशान लगा दूंगी। इस निशान को उस निशान से हम मिला देंगे। यहाँ पे हम डबल सिलाई कर लाएंगे। एक पग दूरी पे हम सेकंड सिलाई करेंगे।
नीचे की साइड फोल्ड करने के लिए हम डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे। डेढ़ इंच तक हम इसे फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद में अब हम बनाएंगे इसकी कॉलर। यहाँ से हम दो इंच पे निशान लगाएंगे, जो हमारा गोलाई वाला हिस्सा है आगे की साइड से, और इस दूसरे वाले हिस्से में भी हम दो इंच पे निशान लगाएंगे। दो इंच के निशान से हम कॉलर की लंबाई स्टार्ट करेंगे। साढ़े सत्रह इंच आ रही है, यानी जो हमारे कॉलर की लंबाई है वो साढ़े सत्रह इंच होगी। कॉलर बनाने के लिए हम डबल कपड़ा लेंगे। ये मैंने डबल कपड़ा लिया है। जितनी भी हमारे कॉलर की लंबाई आ रही है उसमें हम एक इंच दबाव लेंगे। तो मेरी जो कॉलर की लंबाई है वो साढ़े सत्रह थी, एक इंच में उसमें दबाव लूँगी तो साढ़े अठारह। दोनों तरफ एक एक इंच की दूरी हम छोड़ देंगे। इस तरफ भी मैंने एक इंच की दूरी छोड़ी है और इस तरफ भी। और चार इंच की हम तिरछी लाइन खींचेंगे और यहाँ से भी चार इंच का निशान लगा लेंगे बीच में भी हम।
और इस तरफ भी चार इंच की एक तिरछी लाइन बना लेंगे। ये हमारी समर कोट की कॉलर की कटिंग ऐसे होगी बिल्कुल। इसके उल्टी साइड हम सिलाई कर लाएंगे। नीचे से आधा इंच पर निशान लगाएंगे हम और आधा इंच की दूरी पे ही हम इसके तीनों तरफ, इस तरफ, ऊपर के साइड से और साइड से, नीचे वाली साइड हम सिलाई नहीं करेंगे। जो हमारा कम चौड़ाई वाला हिस्सा है वो तो नीचे का हिस्सा रहेगा और जो अधिक चौड़ाई वाला हिस्सा है वो ऊपर की साइड रहेगा। तो जो अधिक सिलाई, अधिक चौड़ाई वाला जो हिस्सा है उसकी तो हम सिलाई कर लाएंगे और जो कम चौड़ाई वाला हिस्सा है वो हमारा नीचे की साइड रहेगा, उसकी सिलाई हम नहीं करेंगे। मशीन को उठाते हुए रखेंगे, आधा इंच की दूरी पे हम सिलाई बिल्कुल भी नहीं करेंगे। लेंगे। याद रखना है हमें नीचे वाली साइड आधा इंच की दूरी पर सिलाई नहीं करनी है। अब मैंने दो इंच का निशान लगाया था, वहाँ से हम कॉलर लगाना स्टार्ट करेंगे। ये जो हमारा डबल कपड़ा है तो एक हिस्से पे ही हम इसकी सिलाई कर लाएंगे। आधा हिस्सा, आधा इंच की दूरी मैंने छोड़ी थी, जिसकी जगह यहाँ पे हम आधा इंच की दूरी पे ही इसकी सिलाई करेंगे। यहाँ से ये वाला हिस्सा है वो तो हम किनौर वाला हिस्सा, किनौर पे बिल्कुल इसकी सिलाई करेंगे, बट कॉलर का जो हिस्सा है वो आधा इंच का रखेंगे हम दूरी।
कॉलर की जो दूरी है वो तो मैं आधा इंच की ले रही हूँ। यहाँ से मैंने गले की सिलाई कर दी थी, तो यहाँ पे जो मैंने पहले किनौर पे सिलाई की है बिल्कुल वहीं पे मैं सिलाई करके लाऊंगी इसे। तो ये जो कॉलर है वो हमारी थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा बाहर की साइड निकाल देंगे हम इसे। हमारा जो दबाव है वो आधा इंच ही रहेगा। ऐसे। अभी हम इसको अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे इसे, और ये वाला ऊपर वाला जो हिस्सा हमने छोड़ दे, छोड़ दिया था पहले, उसे भी हम अंदर की साइड दबा देंगे और बिल्कुल किनों पे सिलाई कर लाएंगे। कॉलर में सला आए तो उसे हम पीछे के साइड ले जाएंगे। अब हम समर कोट के एक साइड आगे वाले हिस्से में नीचे के साइड पॉकेट बना लेंगे।
आगे के हिस्से के मैं एक साइड में मैं पॉकेट बना रही हूँ। खुली वाली साइड है, दो दो इंच की जगह छोड़ के हम निशान लगा लेंगे। नीचे वाली साइड से भी दो इंच की दूरी छोड़ देंगे हम। इसकी चौड़ाई है वो मैं साढ़े पाँच रख रही हूँ। इसकी लंबाई है वो भी मैं साढ़े पाँच रख रही हूँ। जितना मैंने पॉकेट बनाया था उससे एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा इसकी कटिंग कर लेंगे हम। साढ़े पाँच पॉकेट की लंबाई थी तो इसकी साढ़े छः रख लेंगे। और ये हमारे summer coat ki silai वो बिल्कुल कंप्लीट होकर तैयार है। ऐसे हमारे जो कमर कोट की सिलाई है, समर कोट की जो सिलाई है वो कम्प्लीटली तैयार हो चुकी है। और जो मैंने ये दो इंच की जगह छोड़ी थी आगे के साइड, इसे हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे और इस पर फ्रेस कर लेंगे। अगर आप फ्रेस भी कर सकते हो या फिर आप इसको सुई से अटैच भी कर सकते हो, इसकी सिलाई भी कर सकते हो आप, किनार बिल्कुल ही इस किनार पे ही कर सकते हो आप इसकी सिलाई, या फिर आप इसे ऐसे भी रख सकते हो।